मधुमक्खी का शहद जितना मीठा होता है, उसका दंश उतना ही घातक होता है। मधुमक्खी अगर डंक मार दे तो उस जगह पर सूजन तो आ ही जाती है, साथ ही तेज दर्द भी शुरू हो जाता है। कई बार तो दर्द और जहर के प्रभाव से बुखार भी हो जाता है। मधुमक्खी या दूसरे कीट नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं, बल्कि आत्मरक्षा में डंक मारते हैं या काटते हैं। मधुमक्खियों के डंक में जहर होता है, जिससे शरीर में संक्रमण हो जाता है। हालांकि हर किसी में इसके अलग अलग लक्षण नजर आते हैं। कुछ लोगों को तेज दर्द होता है तो कुछ में केवल प्रभावित जगह पर सूजन आ जाती है, कुछ में वो जगह लाल पड़ जाती है। मधुमक्खी के डंक का असर या तो कुछ घंटे या एक से दो दिन तक रहता है। आप चाहें तो मधुमक्खी के डंक का इलाज घर पर ही कर सकते हैं। अगर स्थिति बहुत खराब न हो तो इन उपायों को अपनाने से राहत मिलेगी। तो आइए इन उपायों के बारे में जानते हैं। सबसे पहले डंक को निकाल दे। मधुमक्खी के डंक को जितनी जल्दी हो सके निकाल लें। डंक जितनी जल्दी निकल जाएगा, जहर का असर उतना ही कम होगा, वरना शरीर में जहर फैलने का खतरा बढ़ जाएगा। डंक निकालने के बाद उस जगह को किसी एंटीसेप्टिक साबुन से साफ कर लीजिए। उसके बाद प्रभावित जगह को पोंछकर कोई एंटीसेप्टिक क्रीम लगा लें। बर्फ लगाएं। प्रभावित जगह पर बर्फ लगाने से कई तरह की परेशानियों और लक्षणों में राहत मिल जाएगी। ठंड की वजह से विषाक्त पदार्थ बहुत अधिक फैलता नहीं है। इसके अलावा ये दर्द कम करने में भी सहायक होता है। बेकिंग सोडा रहेगा फायदेमंद। बेकिंग सोडा अल्कलाइन होता है, जो कि जहर के असर को कम करने में मददगार होता है। बेकिंग सोडा लगाने से दर्द, खुजली और सूजन में राहत हो जाएगी। सिरका भी कर सकते हैं इस्तेमाल। सिरके के इस्तेमाल से भी जहर का असर कम हो जाता है, साथ ही ये भी दर्द, सूजन और खुजली में राहत पहुंचाता है। शहद का इस्तेमाल। मधुमक्खी काट लेने पर शहद का इस्तेमाल करना भी बहुत फायदेमंद होता है। ये जहर को फैलने नहीं देता है और इसका एंटीबैक्टीरियल गुण संक्रमण बढ़ने नहीं देता है। टूथपेस्ट भी है विकल्प। सफेद टूथपेस्ट लगाने से भी डंक के दर्द में राहत मिलती है। ये जहर के अम्लीय प्रभाव को कम करता है। इसके इस्तेमाल से दर्द और सूजन में राहत मिलती है। तो दोस्तों, इस तरह की और जानकारी युक्त वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।